इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Pioneer Pharma Ferrum Metallicum Pellets एक होम्योपैथिक दवा है जो सिरदर्द, अतिसंवेदनशीलता, रक्त परिसंचरण संबंधी बीमारियों और घबराहट को प्रबंधित करने में मदद करती है। ये दवा लौह चूर्ण से बनी है और आहारीय लौह का एक समृद्ध स्रोत है। ये दवा अत्यधिक पसीना आना, अनीमिया और कमजोर नाड़ी को प्रबंधित करने में सहायता करती है। ये कानों में घंटियां बजने से जुड़े गंभीर सिरदर्द को ठीक करने में मदद करता है। ये पेट से संबंधित कई चिंताओं जैसे भूख, गैस्ट्रिक, मतली, उल्टी, छोटी उल्टी के साथ बार बार डकार आना, पेट में दर्द और पेट में जलन को प्रबंधित करने में प्रभावी है। ये कम या अनियमित मासिक धर्म को नियंत्रित करने में भी प्रभावी है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, अनीमिया के प्रबंधन में सहायता करता है और शरीर को आयरन को अधिक कुशलता से अवशोषित करने में मदद करता है। दो, पुराने सिरदर्द और कान, जबड़े और त्वचा में संबंधित कोमलता से राहत प्रदान करता है। तीन, रक्त परिसंचरण को बेहतर बनाने में मदद करता है। चार, धड़कन और कमजोर नाड़ी की स्थिति को नियंत्रित करता है। पाँच, जबड़ों और दांतों में दर्द के साथ साथ विभिन्न प्रकार के सिरदर्द और जमाव से राहत मिलती है। छह, चेहरे का पीलापन और सूजन को कम करने में मदद करता है। सात, खाने के बाद पेट की मतली, उल्टी, खराश और दस्त से राहत मिलती है। आठ, महिलाओं में ये कम दर्द और रक्तस्राव के साथ मासिक धर्म को नियमित करने में मदद करता है। नौ, सीने में दर्द और धड़कन को नियंत्रित करने में उपयोगी। दस, पसीना कम करता है और रात में अच्छी नींद लाने में मदद करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।